यात्रीगण कृपया ध्यान दें, रेल यात्रियों के लिए यह जरूरी खबर है। डेढ़ महीने से पंजाब में ट्रेनों का चक्का नहीं घूमा है और ऐसे में आज का यह सवाल है कि पंजाब में एक बार फिर से क्या रेल सेवा फिर से शुरू हो पाएगी, क्या पंजाब में हालात सामान्य हो पाएंगे या फिर नहीं? इसका जवाब मिल चुका है। दरअसल किसानों की रेल रोको आंदोलन की वजह से डेढ़ महीने से यात्री ट्रेनें बंद पड़ी है और यात्री ट्रेनें ना चल पाने की वजह से रेलवे को चार महीनों से पंजाब में घाटा झेलना पड़ा है। पहले कोविड नाइनटीन की वजह से यह घाटा झेलना पड़ा और इसके बाद में किसानों के आंदोलन की वजह से ट्रेनें एक बार फिर से रुक गई। अब खबर है कि पंजाब में सोमवार से एक बार फिर से ट्रेन सेवाएं बहाल हो जाएंगी, क्योंकि पंजाब के मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह ने किसानों से बातचीत का जो मोर्चा है वो संभाला हुआ था और अब कैप्टन ने किसानों से बातचीत करके उनको मनाने की कोशिश की। इसके बाद किसानों ने पैसेंजर ट्रेन को चलाने का जो रास्ता है उसे खोलने को राजी हो चुके हैं। अब जो ट्रैक है वो खाली कर दिए जाएंगे। किसान संगठनों का कहना है कि वे पंद्रह दिन के लिए ट्रैक को खाली कर देंगे, लेकिन इस बीच अगर कोई ठोस हल नहीं निकला तो दोबारा ट्रैक पर वो धरने पर बैठ जाएंगे। उधर कैप्टन अमरिंदर सिंह ने कहा कि किसानों की समस्याओं को हल करने के लिए एक कमेटी का गठन किया जाएगा। तीस नवंबर से पहले दूसरी समस्याओं का हल निकालने की कोशिश की जाएगी। तो वहीं आज आए इस फैसले पर किसान संगठनों की अलग-अलग राय है। आज जो ये बैठक हुई उसमें किसान मजदूर संघर्ष समिति, जो कि चौबीस सितंबर से अमृतसर में रेलवे ट्रैक पर बैठी थी, उन्होंने इस बैठक में हिस्सा नहीं लिया। उनका यह कहना है कि हमारा जो पहले का फैसला था कि हम यात्री ट्रेनों को नहीं चलने देंगे, उस पर हम अभी भी कायम हैं। चंडीगढ़ में जो पंद्रह दिन तक ट्रैक को खाली करने की बात है उसे हम नहीं खाली कर रहे। इनकी अब भी एक शर्त है कि जब तक किसान कानून नहीं हटाया जाता उनका ये जो धरना है वो खत्म नहीं होगा। अब देखने वाली बात होगी कि सोमवार से क्या एक बार फिर से यात्री ट्रेनें जो है वो शुरू हो पाएंगी या फिर नहीं। कैमरा पर्सन शशिपाल के साथ लोकेश जगवानी, ANB news.
देश दुनिया की खबरों के लिए ANB News को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।